तो फ्रेंड मेरा जो नेटवर्क स्पीड टेस्ट का वीडियो था वो वीडियो देखने के बाद मेरा बहुत सारा फ्रेंड ने मुझे पूछा कि जो स्पीड टेस्ट है उसमें जो नेटवर्क स्पीड दिखाता है रियलिटी में कुछ अलग ही नेटवर्क स्पीड दिखाता है, तो ऐसा क्यों होता है, इसका रीजन क्या है। लाइक जो वोडाफोन है उसका स्पीड था 36 Mbps, लेकिन जो रियलिटी में उसका स्पीड आता है मैक्सिमम 5 टू 6 Mbps। मेरा पर्सनली बात करूं तो मुझे 5.8 Mbps मैक्सिमम मिला वोडाफोन में। तो ऐसा क्यों है कि स्पीड टेस्ट में नेटवर्क स्पीड अलग दिखाता है, रियलिटी में कुछ अलग दिखाता है, इसका चक्कर क्या है? तो फ्रेंड आज इस video में इसी के बारे में बात करूंगा। आप लोग इस वीडियो को स्टार्ट से एंड तक पूरा देखिए, जिससे आप लोगों का एक कंसेप्ट पूरा क्लियर हो जाए। सो हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है नजमुल खान, आप सब लोगों का हमारा चैनल crush of curiosity में स्वागत है। तो friend speed meter and real speed में नेटवर्क स्पीड का डिफरेंस जानने के लिए पहले आप लोगों को जानना पड़ेगा कि Mbps and MBps ये दोनों में डिफरेंस क्या है। एंड ये जानने के लिए हम लोगों को memory data equation जानना पड़ेगा। जो memory data equation है वो है 1 bytes is equal to 8 bits, 1024 bytes is equal to 1 kilobytes, 1024 kilobytes is equal to 1 megabyte, 1024 megabyte is equal to 1 gigabyte, 1024 gigabytes is equal to 1 terabyte. तो ऐसे करके जो मेमोरी साइज है वो MB, GB, TB करके बढ़ते रहते हैं। ओके, तो फ्रेंड जो स्पीड टेस्ट में नेटवर्क स्पीड देता है वो है Mbps। यहाँ पे लोअर केस बी मतलब स्मॉल बी है, जो refer to mega bits per second. And जो मोबाइल फोन में जो स्पीड देता है वो है Mbps, यहाँ पे अपर केस बी मतलब कैपिटल बी है, जो stand for mega bytes per second, जो Mbps से 8 गुना कम है। ओके, तो दोनों अपना जगह सही है, लेकिन दोनों का जो सिंबल है वो अलग-अलग है। ठीक है, तो फ्रेंड आप लोगों को क्लियर हो गया कि ये चीज कैसे काम करता है। एंड आप लोगों को और भी कोई क्वेश्चन या डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप लोग लिख सकते हैं, मैं उसका आंसर दे दूंगा। तो फ्रेंड इस video में इतना ही, सी you next video, तब तक के लिए बाय बाय।